नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल ultimate knowledge पर। दोस्तों, हम सब लोग इस बात को बहुत अच्छे से जानते हैं कि अपने जीवन में खूबसूरत दिखने की इच्छा हर इंसान के अंदर होती है, चाहे वो पुरुष हो या फिर महिला हो। ये बात अलग है कि महिलाओं के अंदर खूबसूरत दिखने की इच्छा पुरुषों की तुलना में कई गुना ज़्यादा होती है, जिस कारण से महिलाएँ अपने जीवन में खुद को सुंदर बनाए रखने के लिए तरह तरह के उपाय भी करती हैं। इस बात को तो आप सब लोग बहुत अच्छे से जानते ही हैं कि इस दुनिया में एक से बढ़कर एक खूबसूरत महिलाएं हैं, लेकिन जब बात खूबसूरती की हो तो मिस्र की राजकुमारी cleopatra का नाम ना आए ऐसा तो हो ही नहीं सकता। cleopatra ऐसी सुंदर राजकुमारी थी कि जिसे कोई भी इंसान अगर एक बारी देख ले तो वो इंसान देखते ही मदहोश हो जाए। इनकी खूबसूरती अपने आप में अद्वितीय मानी जाती है, लेकिन इस खूबसूरती को पाने के लिए cleopatra ने अपनी लाइफ में बहुत कुछ किया था। मिस्र की राजकुमारी अपनी लाइफ में खुद को जवान और खूबसूरत बनाए रखने के लिए कई तरह के उपाय करती थी। ऐसा कहा जाता है कि मिस्र की राजकुमारी अपने जीवन में सात सौ गधियों के दूध में हल्दी मिलाकर के नहाती थी। अपनी स्किन को मॉइस्चराइज रखने के लिए रॉयल जेली, जो कि एक खास प्रकार का शहद होता है, उसका उपयोग करती थी। आंखों को आकर्षक बनाए रखने के लिए काला गालियान या फिर हरा मेलाकाइट का प्रयोग करती थी, जिसे दालचीनी और लोबान के साथ तैयार किया जाता था। ये आंखों की खूबसूरती को कई गुना बढ़ा देता है। मिस्र की राजकुमारी cleopatra अपनी स्किन को एक्सफोलिएट करने के लिए डेड सी नमक का उपयोग करती थी। आप लोगों ने भी डेड सी नमक के बारे में तो सुना ही होगा। इस नमक को स्किन के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। मिस्र की राजकुमारी अपनी खूबसूरती को लेकर के काफ़ी जागरूक थी और अपनी खूबसूरती को बनाए रखने के लिए मिस्र की राजकुमारी अपने जीवन में उन सभी चीज़ों को किया करती थी जिससे वो अपने जीवन में दूसरों के मुकाबले खूबसूरत और जवान दिख सके।